दोस्तों जैसा कि भी आप देख सकते हैं, मैंने अपने मोबाइल के जो स्क्रीन है वो मैंने अपने टीवी के साथ में शेयर कर रखा है। यहाँ पर हम अपने मोबाइल में कुछ भी करेंगे तो उसका जो यूज़र इंटरफेस है वो हमारे टीवी में दिखाई देगा। तो अगर आपको भी सीखना कि मोबाइल के जो स्क्रीन है वो किस तरीके से टीवी के साथ में शेयर किया जाता है तो इस वीडियो को आप कंप्लीट वॉच कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम आ गए अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। सबसे पहले यहाँ पर हमें अपने मोबाइल का डाटा और हॉटस्पॉट यहाँ पर हमें ऑन कर लेना है। उसके बाद में अब हमें अपने टीवी में इंटरनेट कनेक्ट कर लेना है। अगर आपको अपने टीवी में इंटरनेट कनेक्ट करना नहीं आता है तो मैंने उसके लिए पहले से वीडियो बना दिया, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। आप उस वीडियो को देखकर आसानी से अपने टीवी में इंटरनेट कनेक्ट करना सीख सकते हैं। यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं हमारे टीवी में जो इंटरनेट है वो कनेक्ट हो चुका है। इस तरीके से आपको सबसे पहले अपने टीवी में इंटरनेट कनेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आपको दोबारा से मोबाइल के स्क्रीन पर आना है और यहाँ पर आपको आने के बाद में सबसे पहले प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन करने के बाद में यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है जिसका नाम है गूगल होम एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन को यहाँ पर मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखा है। यहाँ पर इसे फोर पॉइंट टू का रेटिंग दिया गया है, पाँच सौ मिलियन से ज़्यादा बार इसे डाउनलोड भी किया गया है। उसके बाद में सिंपली आपको यहाँ पर ओपन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप ओपन पे क्लिक करेंगे उसके बाद में यहाँ पर फर्स्ट टाइम आपको सबसे पहले गेट स्टार्टेड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अलाउ नोटिफिकेशन का ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई देगा, नोट now वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको एक ईमेल आईडी सेलेक्ट करना है, तो कोई भी ईमेल आईडी आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद में यहाँ पर आपको सिंपली क्या करना है, ओके कर देना है। इतना करने के बाद में यहाँ पर आपको सिंपली जो है अलाउ नियर बाय डिवाइस का ऑप्शन दोबारा दिखाई देगा। यहाँ पर आपको कैंसिल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको सिंपली जो है नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद में यहाँ पर चूज your favourite का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली आपको यहाँ पर नोट now वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको एक डिवाइस शो होने लगेगा। सिंपली आपको डिवाइस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद में यहाँ पर डिवाइस दिखेगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद में कास्ट my screen वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में कास्ट स्क्रीन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको स्टार्ट now वाला बटन दिखेगा, सिंपली आपको स्टार्ट now वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप स्टार्ट now वाले बटन पे क्लिक करेंगे तुरंत आपके मोबाइल का जो स्क्रीन है वो आपके टीवी के साथ में शेयर हो जाएगा।